दोस्तों, वैसे तो हम आए दिन पनीर की कोई ना कोई रेसिपी बनाते रहते हैं, लेकिन जो रेसिपी आज मैं बना रही हूँ वो थोड़ा सा अलग रेसिपी है, क्योंकि ये शाही रेसिपी में काउंट होती है, क्योंकि इसके अंदर एक अच्छी सी फिलिंग होती है और इसको पनीर पसंदा के नाम से जाना जाता है। तो ये रेसिपी कैसे बनती है इस वीडियो में हम आज सीखेंगे। दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक, शेयर और कमेंट भी करें, ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और मैं रोज़ नई नई डिश लेकर आपके सामने हाज़िर होती रहूँ। तो पनीर पसंदा की ये रेसिपी कैसे बनती है, चलिए हम फटाफट से देख लेते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, एक टमाटर, चार से पाँच हरी मिर्चें ले ली। अब इनको चॉप कर लेते हैं। अब एक पैन गरम करके उसमें एक चम्मच तेल डाल दे रहे हैं और यहाँ पर मैंने कुछ खड़े गरम मसाले लिए, एक बड़ी इलायची, चार छोटी इलायची, आठ से दस दाना काले मिर्च, एक दालचीनी का स्टिक और तीन से चार लौंग मैंने डाल दिए हैं। एक चम्मच ज़ीरा डाल करके अब इसमें प्याज को हम अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। प्याज के साथ ही मैंने हरी मिर्चें भी डाल दी हैं और साथ में टमाटर भी ऐड कर दिया है। और यहाँ पर मैंने काजू बादाम और खसखस का पेस्ट बनाया है, इससे ग्रेवी में काफ़ी अच्छी रिचनेस आएगी। तो इसको अच्छा सा गोल्डन फ्राई करके हम इसे पीस लेंगे। इसके साथ ही हमें दो चम्मच दही भी ऐड करना है, इससे ग्रेवी में काफ़ी रिचनेस आएगी। अब जिस पैन में हमने प्याज को फ्राई किया था उसी पैन में हम इस मसाले को डाल करके अच्छी तरह से फ्राई करेंगे और हमें तब तक भूनना है इन मसालों को जब तक इसमें अच्छा सा तेल ना निकल आए। तो यहाँ पर तेल सरफेस आउट हो गया। अब इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, एक चम्मच हल्दी और दो चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर दे रहे हैं। इसके अलावा मैं कोई मसाला इसमें नहीं ऐड कर रही हूँ। साथ में थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि जितनी गाढ़ी ग्रेवी हमें चाहिए उतना पानी ऐड कर देंगे। अब इस मसाले को अच्छी तरह से पकने देंगे और चलते हैं अब दूसरी तैयारी की तरफ। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा लहसुन ले लिया है छः से सात, पाँच से छः हरी मिर्चें, आधा इंच अदरक का टुकड़ा और थोड़ा सा मैंने हरा धनिया लिया है। अब इन सभी चीज़ों को नमक डाल करके अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। तो पेस्ट हमारा तैयार हो गया है। अब पनीर के साइड के बचे हुए टुकड़ों से हम इसको क्रम्बल कर लेंगे और अब इसमें ये चटनी जो मैंने पीसी थी इसको ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे।
जब ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा तो हम पनीर को कट करेंगे। तो पनीर आप जिस तरह का शेप चाहें, लेकिन थोड़ा सा मोटा हमें कट करना होगा क्योंकि इस पनीर को हम बीच से स्लिट करेंगे इस तरह से और इसी के अंदर हमें फिलिंग को भरना होगा। तो जो पनीर की फिलिंग मैंने तैयार की है वो इसमें अब भर देते हैं। आप इस फिलिंग में चाहें तो काजू बादाम थोड़ा सा कट करके भी डाल सकते हैं, लेकिन चूँकि मैंने ग्रेवी में ऐड किया है इसलिए मैं यहाँ पर स्किप कर रही हूँ। तो इससे काफ़ी अच्छी रेसिपी तैयार होगी। अब स्लरी बनाने के लिए यहाँ पर दो चम्मच मैदा, एक चम्मच अरारोट और थोड़ा सा नमक डाल करके हम इसको अच्छा सा घोल बना लेंगे। इसके साथ ही थोड़ा सा ड्राई पाउडर हमें डालना है, यहाँ पर भी वही रेशियो होगा, दो चम्मच मैदा, दो चम्मच अरारोट, थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी लाल मिर्च। अब जो कटोरे में मैंने पाउडर डाला था वो सबको मिला करके हम इस तरह से स्लरी बना लेंगे और देख लेंगे कि इसमें कोई लम्स ना हो। और अब अच्छी तरह से पैन में तेल गरम करके स्लरी में हम पनीर के पीसेस को डिप करेंगे और जो ड्राई पाउडर है अब इसकी कोटिंग इसके ऊपर से कर लेंगे और एक एक करके पनीर के टुकड़ों को इस तरह से हमें फ्राई करना है। यहाँ पर हम डीप फ्राई नहीं करेंगे, इसी तरह से हमें शैलो फ्राई करना है। और दोनों तरफ से उलट पुलट कर हमें अच्छी तरह से पनीर के टुकड़ों को फ्राई कर लेना है। हाँ, ध्यान ये रहे कि बहुत ज़्यादा हमें पनीर को नहीं फ्राई करना है। तो यहाँ पर ग्रेवी भी बन कर के तैयार हो गई है। अब हम इसमें धनिया ऐड कर देते हैं और थोड़ी देर के लिए उसको ढक कर के रख दे रहे हैं। अगर हम पनीर के पीसेस को ज़्यादा फ्राई करेंगे तो वो काफ़ी हार्ड हो जाएगी और खाने में अच्छी नहीं लगेगी। तो पनीर हमारा फ्राई होकर के तैयार हो गया है। अब इसको दो मिनट ठंडा करने के बाद हम इसका ट्रायंगल शेप कट कर लेंगे। आप चाहें तो इसी तरह से भी रहने दे सकते हैं या फिर स्क्वायर पीसेस में भी आप कट कर सकते हैं। तो यहाँ पर सारे पीसेस कट करके तैयार हो गए हैं। अब चलते हैं इनकी प्लेटिंग करने के लिए। तो एक प्लेट में यहाँ पर मैं ग्रेवी रख दूँगी थोड़ी सी और इसके बाद इसके ऊपर से हम पनीर के पीसेस को ऐड करेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने अच्छी तरह से पनीर के पीसेस को रख दिया है। अब ग्रेवी को इसके ऊपर से थोड़ा सा ऐड करके ऊपर से हम हरा धनिया स्प्रिंकल करेंगे और पनीर पसंदा की ये रेसिपी खाने के लिए तैयार है। तो दोस्तों, आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। फीडबैक आप प्लीज़ ज़रूर दीजिएगा, साथ में लाइक शेयर और कमेंट भी कीजिएगा। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं किसी और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना और अपनों का ढेर सारा ख्याल रखें। Thanks for watching my video.